Hello and namaste everyone. So yesterday we left on Vigraharaj fourth. आज हम यहीं से स्टार्ट करेंगे and then I will also revise. तो रिवाइज भी करेंगे एंड ये हम पढ़ रहे थे अपनी Chauhan dynasty ऑफ shakambari, तो इसी से कंटिन्यू करेंगे हम and its prominent rulers. So जिसने कल का वीडियो नहीं देखा है वो कल का वीडियो भी देख सकता है, अदरवाइज अभी मैं इनको रिपीट भी करूँगी। चलिए विग्रहराज फोर्थ से स्टार्ट करते हैं। तो विग्रहराज फोर्थ को पढ़ने से पहले I would also like to remind you कि आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें, because you are watching the videos but you are not subscribing. So आप सब्सक्राइब ज़रूर करिए ताकि आपको नोटिफिकेशन मिले, एंड बेल आइकॉन को भी प्रेस करिए, वीडियोस को शेयर ज़रूर करिए। And if you belong to English medium तो आपके लिए वीडियोस बहुत यूज़फुल है, आप चाहें तो इनके शॉर्ट नोट्स भी बना सकते हैं। विग्रहराज फोर्थ 1158 से 1163, कल हमने ये पढ़ लिया था लेकिन थोड़ा सा यहीं से वापस स्टार्ट करते हैं। तो इन्होंने तोमर्स को हराया एंड दिल्ली की तरफ कूच किया। पहले चौहान रूलर थे जिन्होंने दिल्ली को जीता भी। गजनी के जो खुसरो हैं उनको हराया। जयानक भट्ट ने इनको टाइटल दिया कवि बांधव का। विग्रहराज एंड सोमदेव ने मिलकर हरिकेली जो नाटक है वो लिखा है एंड ललित विग्रहराज लिखा है। इनको ये क्रेडिट भी दिया जाता है कि संस्कृत स्कूल भी इन्होंने बनाया था एंड उसके ऊपर हरिकेली जो नाटक है उसकी लाइंस भी लिखवाई थी। बाद में संस्कृत स्कूल को कन्वर्ट कर दिया गया अढ़ाई दिन का झोंपड़ा के अंदर। विग्रहराज जो थे उन्होंने बिसलपुर जो गांव है, जो टाउन है, उसको भी स्टैब्लिश किया एंड बिसलपुर लेक को भी बनवाया, यानी कि उसका भी निर्माण करवाया। ये हमने कल पढ़ लिया था, आज इसके आगे से स्टार्ट करेंगे। डॉक्टर दशरथ शर्मा जब विग्रहराज को इवैल्यूएट करते हैं तो वो ये कहते हैं कि इनकी जो ग्रेटनेस है वो उस पर आप सवाल नहीं उठा सकते। वो सिर्फ एक मिलिट्री जनरल, एक सक्सेसफुल मिलिट्री जनरल ही नहीं थे, बल्कि वो लेटर्स के भी बड़े, बहुत बड़े पैट्रन थे, खुद बहुत कवि भी थे, जैसे कवि बांधव का भी इनको टाइटल मिला है। एक बहुत अच्छे मतलब इंसाइटफुल पर्सन थे। जो राइटर हैं पृथ्वीराज विजय के, वो ये कहते हैं कि विग्रहराज की मृत्यु के बाद जो टाइटल है कवि बांधव, उसका तो मीनिंग ही नहीं रह जाता, मीन्स कोई ऐसा नहीं है जिसको ये टाइटल दिया जा सके। एंड सोमदेव सिर्फ उनको आ, अच्छे वॉरियर्स में काउंट नहीं करते, बल्कि एक अच्छा मतलब लेखक के रूप में भी इनको काउंट करते हैं। तो विग्रहराज के जो, आ, जो नाटक है या जो हरिकेली है, इसके अंदर भी इस बात को प्रूव किया गया है। कीलहॉर्न भी ये कहते हैं कि yes he is a good playwright and इनका कंपैरिजन किया जाता है कालिदास एंड भावभूति के साथ।
सो, Vigraharaj का जो रेन है या जो उनका जो टाइम है उसको गोल्डन पीरियड माना जाता है सप्तलक्ष का। सो, ये हमने पढ़ा है किसके बारे में? विग्रहराज फोर्थ के बारे में ठीक है? So this is about Vigraharaj fourth. तो ये आपको ध्यान रखना है। चलिए विग्रहराज फोर्थ के बाद आते हैं पृथ्वीराज थर्ड। इनके तो बारे में पिक्चर भी बन चुकी है एंड काफ़ी सारे शोज़ भी आते हैं। सो, इनके बारे में मोस्टली सभी जानते हैं पृथ्वीराज थर्ड जो कि चौहान रूलर्स में से सबसे फ़ेमस थे। इलेवन की एज में गद्दी पर बैठ गए थे। राजस्थान हो, हरियाणा हो, दिल्ली हो, मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश हो, पंजाब हो, कोई ऐसा एरिया नहीं है जहाँ इन्होंने रूल ना किया हो। 1182 में इन्होंने भंडकास को हराया जो कि सतलुज रीजन के थे। इसी टाइम पे इन्होंने परमरी देव को भी हराया जो कि चंदेला रूलर थे महोबा के। एंड इस बैटल के अंदर जो इनके फ़ेमस ब्रदर्स थे आला एंड उदल, उनकी डेथ हो गई थी। महोबा के थे वो, तो अपनी स्टेट को बचाते बचाते उनकी डेथ हो गई। पृथ्वीराज ने जयचंद को भी हराया जो कि कन्नौज के थे एंड उसी टाइम पर स्वयंवर हो रहा था, तो इन्होंने जो जयचंद की जो बेटी थी संयोगिता, उनको भी एक तरीके से एबडक्ट किया एंड शादी की। मोहम्मद गोरी को भी हराया जो कि पहला बैटल ऑफ तराइन हुआ था 1191 में, लेकिन 1192 में जो दूसरा बैटल हुआ था उसमें ये हार गए थे। इस बैटल के बाद जब वो इसके अंदर हारे मोहम्मद गौरी, क्योंकि इन्होंने इनको पहली बार माफ़ कर दिया था तो दूसरी बार अटैक किया एंड ये हार गए। और इसके बाद से ही चौहान्स जो थे वो डिक्लाइन होने लग गए एंड तुर्क्स जो थे वो इंडिया में राइज हो गए। एक बार और रिपीट कर देती हूँ। Prithviraj third, one of the most famous ruler of Chauhans. Eleven की एज में वो गद्दी पर बैठे। Punjab, Haryana, Delhi, let me again write it. तो चाहे पंजाब हो, हरियाणा हो, राजस्थान हो, दिल्ली हो, मध्य प्रदेश हो, उत्तर प्रदेश हो, पंजाब हो, सभी पर इन्होंने रूल किया। भंडन भंडास को हराया, भंडाकास को हराया, परमरिदी देव को हराया जो कि चंदेला रूलर थे। इनके जो भाई थे अला एंड उदल, वो मर गए क्योंकि उनकी डेथ हो गई अपनी स्टेट को बचाते बचाते। जयचंद ऑफ कन्नौज को हराया, उनकी बेटी संयोगिता से शादी की। पहले बैटल ऑफ तराइन के अंदर 1191 में मोहम्मद गौरी को हराया, लेकिन दूसरे में खुद हार गए, जिसकी वजह से चौहान्स का डिक्लाइन शुरू हो गया एंड इंडिया के अंदर तुर्कों का आगमन हो गया। पृथ्वीराज थर्ड को एक बहुत बड़ा वॉरियर माना जाता है, पैट्रन ऑफ पोइट्स माना जाता है, स्कॉलर्स सबको मीन्स रिस्पेक्ट करते थे। जयानक जो हैं, जो कि ऑथर हैं पृथ्वीराज विजय के एंड चंदबरदाई के, वो the author of Prithviraj Raso, वो उनके कोर्ट पोइट ही थे, मतलब पृथ्वीराज के दरबार में ही बैठा करते थे। संयोगिता के जो स्वयंवर है उसकी काफ़ी स्टोरीज़ है, काफ़ी लोग इस पर बिलीव करते हैं, काफ़ी लोग इस पर बिलीव नहीं करते। स्टोरी ये है कि जयचंद रूलर थे कन्नौज के, राजसूय सेक्रीफाइस कर रहे थे, स्वयंवर बेसिकली उन्होंने ऑर्गेनाइज किया था अपनी बेटी संयोगिता के लिए। काफ़ी सारे राजाओं को इन्वाइट किया, लेकिन पृथ्वीराज को छोड़ दिया।
जयचंद यहीं पे नहीं रुके, वो उनको और ह्यूमिलेट करना चाहते थे, मीन्स उनकी और बेइज्जती करना चाहते थे। तो जयचंद ने जो पृथ्वीराज का स्टैचू है वो गेट कीपर की ड्रेस उनको पहनाई और गेट के बाहर एज अ गेट कीपर उनको खड़ा कर दिया स्टैचू को। संयोगिता एंड पृथ्वीराज एक दूसरे को पसंद करते थे। संयोगिता की जो आइस थी वो बेसिकली पृथ्वीराज को ढूंढ रही थी एंड फिर जब उनके हाथ में जो वरमाला थी, सो she was searching कि पृथ्वीराज कहाँ है, लेकिन उनको तो बुलाया नहीं गया था। सो वो गेट पर पहुँची और, और उन्होंने स्टैचू देखा और जो स्टैचू था वो स्टैचू को ही माला पहना दी। और उसी टाइम पे पृथ्वीराज भी पहुँच गए, तो पृथ्वीराज जो है वो संयोगिता को ले गए और अजमेर चले गए। चौहान जो सोल्जर्स थे उन्होंने जयचंद की आर्मी को रोका कि वो पृथ्वीराज को ना रोक पाए। जब अजमेर पहुँचे तब पृथ्वीराज ने संयोगिता से शादी की। इससे जो रिलेशंस थे जयचंद के बीच में एंड पृथ्वीराज के बीच बीच में वो और ज़्यादा ख़राब हो गए। So this is the story जो कि हम सुनते हैं, काफ़ी टाइम से सुनी जा रही है, लेकिन इसके ऊपर काफ़ी लोग हैं जो बिलीव नहीं करते। तो कौन-कौन बिलीव करता है, कौन-कौन बिलीव नहीं करता है, तो इसके बारे में भी पढ़ते हैं। Historicity of the Sanyogita story, अलग-अलग हिस्टोरियंस जो हैं वो इसके ऊपर राज़ी नहीं होते। डॉक्टर गौरी शंकर हीराचंद ओझा ये कहते हैं कि ये सिर्फ एक इमेजिनेशन है। वो ये कहते हैं कि प्रबंध कोश के अंदर, हम्मीर महाकाव्य के अंदर एंड पृथ्वीराज प्रबंध के अंदर, प्रबंध चिंतामणि के अंदर ऐसा कोई भी इंसिडेंट मेंशन नहीं है। Doctor Romila Thapar and doctor R S Tripathi भी ये कहते हैं कि यस, ऐसा कुछ भी नहीं हुआ था। वहीं जो पर्शियन हिस्टोरिकल टेक्स्ट हैं वो भी ये कहते हैं कि यस, ऐसा कुछ नहीं था, लेकिन अबुल फजल ने इस स्टोरी के बारे में लिखा है। डॉक्टर दशरथ शर्मा ये कहते हैं कि कुछ एरर्स रह गए हैं हमीर महाकाव्या में एंड राम मंजरी में कि संयोगिता के इंसिडेंट के बारे में वहाँ नहीं लिखा गया। और वो ये भी कहते हैं कि love is an important aspect of life, तो ऐसा हुआ होगा। C C Vaidya and doctor Gopinath Sharma भी डॉक्टर दशरथ शर्मा का साथ देते हैं। तो doctor Dasharath Sharma, C C Vaidya and doctor Gopinath Sharma इसको सपोर्ट करते हैं। Doctor R S Tripathi, Romila Thapar and Gauri Shankar Hirachand Ojha इसको सपोर्ट नहीं करते या इसको नहीं मानते। अब क्या हुआ था क्या नहीं हुआ था तो हम तो इसके बारे में सिर्फ बुक से ही जान सकते हैं, लेकिन यही कहा जाता है कि आप इस इंसिडेंट को कंप्लीट फिक्शन नहीं मान सकते, ये स्टोरी सेंचुरी से सुनाई जा रही है एंड इसको ही एक्सेप्ट किया जाता है। So this was all about the Chauhan dynasty. ये हमने पढ़ी Chauhan dynasty ऑफ shakambari. अभी रणथंभौर की हम कल पढ़ेंगे।
एक बार मैं आपको दोबारा से रिवाइज करा देती हूँ कल की वीडियो का एंड आज की वीडियो का। So Chauhan dynasty of Shakambari and its prominent rulers, अलग अलग वैष्णवलीज एंड ख्यात्स के अंदर कहा गया है कि ये अग्निकुल से हैं। गौरी शंकर हीराचंद ओझा ने कहा है कि ये क्षत्रिय हैं। अचलेश्वर टेम्पल के अंदर जो इंस्क्रिप्शंस है उसके अंदर चौहान्स को चंद्रवंशी माना गया है। डॉक्टर दशरथ शर्मा इनको ब्राह्मणिकल ओरिजिन का मानते हैं। बिजोलिया का रॉक एडिक्ट है जिसमें कहा गया है वासुदेव जिन्होंने सांबर लेक बनवाई वही इसके फाउंडर हैं, जो कि 551 एडी के पास एग्जिस्ट करते थे। ये गुर्जर प्रतिहार के बेसिकली वैसल थे, मीन्स उनके उत्तरदायित्व रहते थे। गुवक फर्स्ट ने इनको फ्री किया। इनके जो डिसेंडेंट थे सामंत, जो कि सांबर के रूलर भी थे, उनका जन्म हुआ था ब्राह्मण फैमिली के अंदर। वक्पति राज के अंदर, जो कि एक बहुत पावरफुल चौहान रूलर हैं, इन्होंने प्रतिहार्स को हराया। Vigraharaj second another powerful Chauhan ruler निकले। जो हर्षनाथ इंस्क्रिप्शन है 973 एडी का, वो इन सब कॉन्केस्ट के बारे में बताती है कि इन्होंने चालुक्य जो रूलर थे मूलराज, उनको भी हराया था। विग्रहराज के बाद दुर्लभ राज आए एंड गोविंद थर्ड आए। पृथ्वीराज विजय के अंदर गोविंद थर्ड को वैरीघाटा कहा गया है, यानी कि डिस्ट्रॉयर ऑफ एनिमीज। फरिश्ता के अकॉर्डिंग, जो कि डेक्कन सुल्तान्स के कोर्ट हिस्टोरियन थे, उन्होंने कहा है कि गोविंद थर्ड ने गजनी को मारवाड़ आने से रोका। So this was all about the Chauhan dynasty of Shakambari. ठीक है, तो ये हम shakambari की Chauhan dynasty पढ़ रहे हैं। कल हम रणथंभौर के बारे में पढ़ेंगे। Then आए अजय राज। अजय राज, अजय मेरू दुर्ग इन्होंने बनाया। सिल्वर एंड कॉपर कॉइन्स इन्होंने इशू किए, जिनको अजय प्रिय द्रम्भ कहा गया। इनकी जो क्वीन थी सोमलवती, उस उनकी इंस्क्रिप्शन आपको कॉइन्स पर देखने को मिलेगी। शिव के बहुत बड़े भक्त थे, टॉलरेंट रूलर थे, सभी फेथ को, जो भी किसी फेथ को फॉलो करना चाहता है तो ये सबको रिस्पेक्ट करते थे। एंड इन्होंने जैन्स को अलाउ भी किया कि आप टेम्पल बना लीजिए, और एक गोल्ड कलश भी गिफ्ट किया ताकि पार्श्वनाथ टेम्पल के अंदर वो रखा जा सके। Then हमने पढ़ा अर्णोराज के बारे में, जिन्होंने तुर्क्स को हराया। और फिर देखिए दोबारा से तुर्क से आ जाएंगे, आज जैसे कि आज हमने पढ़ा। मालवा को हराया, लेकिन कुमार पाल चालुक्य से हार गए। आना सागर झील इन्होंने बनवाई, वराह टेम्पल बनवाया पुष्कर के अंदर, खुद शैव भक्त थे एंड लैंड भी इन्होंने डोनेट किया खतरगच के लिए इन अजमेर। मे बी इसका प्रोनाउंसिएशन डिफरेंट हो तो आप उसके लिए थोड़ा सा इग्नोर करें। देवबोध एंड धर्मबोध इनके टाइम पे बहुत बड़े स्कॉलर्स थे। चालुक्य से हारने के बाद इनकी प्रेस्टीज में थोड़ी सी कमी आई, यानी कि थोड़ा सा इनको अच्छा नहीं लगा। फिर बट बाय डिफीटिंग, लेकिन इन्होंने गजनवीद्स को हराया एंड मालवा एंड हरियाणा के खिलाफ कंपेन किया, जिसकी वजह से इनकी प्रेस्टीज काफ़ी हाई हो गई। विग्रहराज फोर्थ के बारे में मैंने अभी आपको पढ़ाया है।
पृथ्वीराज थर्ड की आपको पूरी स्टोरी बताई है। I hope you would like this video and please आप वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें। डोंट फॉरगेट टू लाइक, आप लाइक नहीं कर रहे हो, लाइक करिए वीडियो को, अभी लाइक करिए। सो वीडियो को लाइक करिए, शेयर ज़रूर करिए ताकि सभी को फ़ायदा मिल सके एंड इंग्लिश मीडियम स्टूडेंट्स तक हमारी वीडियोस पहुंच सके। So thank you so much.